पेशनी कंडिशन कुछ ऐसी थी, फोर ग्रेड की बाढ़नेस थी, जो हेल लाइन वो पूरी पीछे चली गई थी, टैमपल भी काफी पीछे चले गए तक पीछे क्या इनको टैमपल थे ही नहीं, इन्होंने मुझसे कोंटेक्ट किया और बोला कि साहिल भाई कोई क्लिनिक सज करो, मेरे को एक परफेक्ट हेल नाइन चाहिए, अच्छी डैंसिटी चाहिए, कोई बैस क्लिनिक बताओ, तो मैंने इनके बजट के हिसाब से, इनकी लोकेशन के हिसाब से, इनको एक क्लिनिक सजिस करा और इनका ये हे ट्रांस्परांट हुआ, आप देख सकते हैं, बहुत 90% शेडिंग फेस में बाल चले गए, और 9 महिने तक आते आते हैं, इनका ये रिजल्ट था, कोई भी इनकी हेडलाइन को देख के कहीं नहीं सकता, इनको ने हेड्रांस्परांट करा है, बहुत सारे पेशेंट की हेडलाइन बिल्कूल कोई भी जज़ कर लेता है, कि यार इ इसने तो कुछ ना कुछ अपने सर में करा है, लेकिन इनको देख के लगता नहीं, इनको ने हेड्रांस्परांट करा है,